Hello friends, welcome to golden career. RRB PO की इंटरव्यू क्लासेस हमारे चैनल पर चल रही हैं। अगर आपने अभी तक इंटरव्यू क्लास ज्वाइन नहीं की है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है, आप वहां से ज्वाइन कर सकते हैं। आज ये हम कंप्लीट वीडियो यूट्यूब पर देखेंगे कि NDTL क्या होता है, CRR slr क्या होता है, किस अमाउंट पर मेंटेन होता है, बैंक को आ, किस दिन के NDTL पे ये मेंटेन करना होता है, तो वो सारी चीज़ें हम इसमें देखेंगे जो आपके इंटरव्यू में पूछी जा सकती हैं और जो इंटरव्यू के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होती हैं। लेकिन आपको ऐसी ही अगर वीडियोस देखकर इंटरव्यू की complete A to Z preparation करनी है तो उसके लिए हमारी इंटरव्यू क्लास ज्वाइन करिए। सिर्फ फाइव हंड्रेड नाइन्टी नाइन रुपीज़ की क्लास है जिसमें आपको definitely eighty plus interview marks score कर पाएंगे अगर आप सारी वीडियोस देखें, सारे टॉपिक्स पढ़ लेते हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है। क्लास ज्वाइन करने के पहले अगर आप रिव्यू पढ़ना चाहते हैं लास्ट ईयर्स के तो यहाँ पर पॉज करके पढ़ सकते हैं। ये कुछ पॉजिटिव रिव्यूज हैं, पॉजिटिव नेगेटिव दोनों अगर आपको पढ़ना है तो हमारे यूट्यूब के कम्युनिटी पेज पर जाइए, वहां पर आपको पिछले चार पाँच सालों के रिव्यूज दिख जाएंगे। इंटरव्यू क्लासेस में आपको ये सब चीज़ें मिलती हैं, स्क्रीन पर पॉज करके देख सकते हैं। एक बार आप जब आप परचेज करने के बाद क्लास को ज्वाइन करेंगे तो कुछ इस तरह से पोर्टल ओपन होता है जहाँ पर वीडियोस जाएंगे। तो ये सारी वीडियोस देखिए आपको अपलोड कर दी गई हैं ऑलरेडी, यहाँ पर आपको वीडियोस देखने को मिलेंगी सारी। एंड यहाँ से आप प्लेलिस्ट एक्सेस कर पाएंगे, न्यूज़पेपर, करंट अफेयर्स, पीडीएफ और अपनी क्वेरी यहाँ से रेज कर पाएंगे। चलिए अब देखते हैं हम NDTL, CRR and slr के बारे में।
NDTL फुल फॉर्म से ही बहुत चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। Net demand and time liability, liability को मैं सिर्फ एल आई ए लिख रहा हूँ, ठीक है। Net demand and time liability मतलब नेट डिमांड और टाइम लायबिलिटी किसी बैंक की जो होती हैं उसे हम शॉर्ट फॉर्म में NDTL बोलते हैं। इसको समझने से पहले आपको समझना ये होगा कि डिमांड लायबिलिटीज़ क्या होती हैं, डिमांड लायबिलिटी, ठीक है, एंड टाइम लायबिलिटीज़ क्या होती हैं। किसी एक बैंक में कौन सी डिमांड लायबिलिटी होती हैं एंड कौन सी टाइम लायबिलिटी होती हैं। अभी देखिए, कस्टमर आपके अकाउंट बैंक में आता है, अकाउंट खुलवाता है, पैसा जमा करता है, किस अकाउंट में? सेविंग अकाउंट में। तो सेविंग अकाउंट में जो भी पैसा है वो आपका डिमांड लायबिलिटी में आएगा, मतलब कस्टमर आपसे जब डिमांड कर रहा है आपको तुरंत भैया उसका पैसा वापस करना है। करंट अकाउंट, करंट अकाउंट में भी सेम होता है कि आपका जो बिजनेसमैन है उसने करंट अकाउंट ओपन करवाया है। अब जैसे ही उसको पैसे की ज़रूरत होगी वो बैंक आएगा, चेक भरेगा, विड्रॉल भरेगा और आपको उसको तुरंत पैसा देना होगा। डिमांड ड्राफ्ट, डिमांड ड्राफ्ट भी आपका डिमांड लायबिलिटी है। जैसे ही नाम में ही इसके डिमांड है, ठीक है, जैसे ही कस्टमर डिमांड करेगा, किसी ने डिमांड ड्राफ्ट सबमिट किया आपकी बैंक का, आपको तुरंत उसका पेमेंट करना होगा, ठीक है। आ, बाकी एक होता है जैसे margin held against एलसीज एंड बीजीज, ठीक है। अभी एलसीज बीजीज क्या है? एलसी जो है वो है लेटर ऑफ क्रेडिट और जो बीजी है वो है bank guarantee. Letter of credit and bank guarantee होती हैं, तो इनके जो मार्जिन होते हैं वो भी डिमांड लायबिलिटी में ही आते हैं। देखो बैंक की डिमांड लायबिलिटी से मतलब ये है कि बैंक के पास ऐसा पैसा जो उससे कभी भी कोई मांगने आ सकता है। जैसे आपके सेविंग में पैसा पड़ा हुआ है, आप गए एटीएम से निकाल लिया, तो बैंक को रेडी रहना चाहिए ना हमेशा पैसा देने के लिए। तो ये आती हैं बैंक की डिमांड लायबिलिटीज़ में, जो पैसा बैंक को तुरंत देना है। टाइम लायबिलिटीज़ में जो एक फिक्स टाइम पे बैंक को देना होता है, जैसे फिक्स्ड डिपॉजिट। फिक्स्ड डिपॉजिट आपने कस्टमर ने एक साल के लिए करा लिया तो बैंक को पता है कि हाँ अभी पैसा मोस्ट प्रॉब्ली एक साल बाद ही देना है, तो ये आता है टाइम लायबिलिटीज़ में। आपका आरडी रिकरिंग डिपॉजिट अकाउंट जो होता है, ठीक है, और आपके जितने भी कैश सर्टिफिकेट होते हैं वो भी आपकी आती है टाइम लायबिलिटीज़ में। जितने भी प्रकार का गोल्ड डिपॉजिट होता है वो भी आपका जो है टाइम लायबिलिटीज़ में आता है। तो ये होगी डिमांड लायबिलिटीज़, ये होगी टाइम लायबिलिटीज़। DTL तो क्लियर हो गया, demand and time liability clear हो गया। Net demand and time liability क्या होता है इसके बारे में भी हम बात करेंगे। लेकिन यहाँ पर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है। अब आपने, आपने बताया कि भाई आपसे इंटरव्यू में पूछा कि चलिए ठीक है टाइम लायबिलिटीज़ क्या क्या होती हैं बताइए। आपने फटाफट बताया, आप तो पढ़ के गए थे सर फिक्स डिपॉजिट होता है, रिकरिंग डिपॉजिट होता है, कैश सर्टिफिकेट होता है, गोल्ड डिपॉजिट होता है। जैसे ही आप बोले, इंटरव्यू जो ले रहे थे सर, उनके दिमाग में एक नया क्वेश्चन आ गया, अच्छा फिक्स डिपॉजिट होता है? आप कहेंगे हाँ सर होता है। बताइए फिक्स डिपॉजिट जो थी वन ईयर के लिए थी, अब वो ओवर ड्यू हो गई है, एक साल से ज़्यादा उसको हो गए हैं, ओवर ड्यू हो गई है। अब ये टाइम लायबिलिटी है या डिमांड लायबिलिटी है? तो दोस्तों ये याद रखिएगा कि जितनी भी फिक्स्ड डिपॉजिट ओवर ड्यू हो जाएगी, मतलब मैच्योरिटी डेट अगर क्रॉस कर गई, आरडी एंड एफडी दोनों अगर मैच्योरिटी डेट क्रॉस कर गई है तो फिर वो डिमांड लायबिलिटीज़ में आ जाएगी, ठीक है। एक क्वेश्चन और यहाँ पर इंपॉर्टेंट होता है कि जो लोन होता है वो क्या है, बैंक के लिए एसेट्स हैं या लायबिलिटी हैं? तो देखिए लोन जो है वो हमेशा बैंक के लिए एसेट है, क्योंकि बैंक तो हमेशा ये मान के ही चलती है कि लोन का पैसा उसका वापस आना है। लोग ना चुकाएं अलग बात है ना, किसी रीजन से ना आ पाए वो अलग बात है, लेकिन लोन का पैसा बैंक में आना है। बैंक में जो भी पैसा आना है वो बैंक के लिए एसेट्स है, मतलब जो भी बैंक की अर्निंग है, लोन से अर्निंग है ना, लोन से आप इंटरेस्ट लेते हैं, फिर वहाँ से आप इंटरेस्ट पे करते हैं कस्टमर को। तो यहाँ पर ये तो होगी आपकी demand liability and time liability. अब net demand and time liability को जानने से पहले आपको एक चीज़ जाननी होगी जो कि होता है ODTL, other demand and time liability, ठीक है। देखिए ODTL होता है other demand and time liability, ठीक है, इसको हम बोलते हैं शॉर्ट फॉर्म में ODTL। अभी जैसे बैंक को कुछ बिल्स पे करने हैं, बिल्स पेएबल, ठीक है, कुछ एक्सपेंसेस हैं बैंक के, उनके बिल्स पे करने हैं, ये आपका हो गया ODTL में। अनपेड डिविडेंड्स, साथ में आपका आ गया इंटरेस्ट एक्रूड, ठीक है। जो इंटरेस्ट जो है कलेक्ट हो रहा है, आप भाई जो पैसा रखे हुए हो कस्टमर का, उसने एफडी किया है, वो तो उसने प्रिंसिपल एक लाख रुपए किया है ना, आप उस पर इंटरेस्ट भी तो पे करोगे, तो वो ओडीटीएल में आता है, other demand and time liabilities में, ठीक है। बिल्स पेबल जो बैंक को बिल पे करने हैं और जो भी डिविडेंड्स हैं, बैंक के खर्चे हैं, वो सब आते हैं ओडीटीएल में। अब बात आ जाती है, देखिए ओडीटीएल समझ गए, डिमांड लायबिलिटी समझ गए, टाइम लायबिलिटी समझ गए, ठीक है। तो अब आप समझ जाएंगे क्या NDTL, net demand and time liability, क्योंकि इसका होता है एक फॉर्मूला। NDTL होता है demand liability plus time liability plus other demand and time liability minus deposit in other bank. अब आपको होगा sir deposit in other bank क्या है? भाई जो भी एक बैंक है, अगर उसका किसी और बैंक के साथ कोई खाता चल रहा है, कोई अकाउंट चल रहा है, तो उस बैंक में जो पैसा है उसको हम यहाँ पर माइनस कर देंगे, minus deposit in other bank. मतलब एक बैंक है ये ए बी सी, इस बैंक ने अपना अकाउंट एक अदर बैंक में खोल रखा है जो कि है एक्स वाई जेड, ठीक है। तो सपोज इसने सौ करोड़ रुपए यहाँ पे जमा कर रखा है और इसकी इस बैंक की डिमांड लायबिलिटी आ रही है, देखिए इस बैंक की डिमांड लायबिलिटी है फिफ्टी करोड़ और इस बैंक की टाइम लायबिलिटी है वन हंड्रेड एंड फिफ्टी करोड़ और इसकी ODTL other demand and time liability है सिक्सटी करोड़, ठीक है। और इसने हंड्रेड करोड़ रुपए जमा कर रखा है एक्स वाई जेड बैंक के साथ, तो इसका NDTL कितना हुआ? इसका NDTL हुआ डेढ़ सौ प्लस पचास दो सौ और प्लस साठ दो सौ साठ माइनस सौ करोड़। सौ करोड़ इसने किसी और बैंक के साथ जमा कर रखा है, तो 160 करोड़ जो है इसका NDTL आया। अब इसका जो है सेवन परसेंट आठ परसेंट जो भी S L R C R R चल रहा होगा वो इस बैंक को मेंटेन करना है, पूरी चीज़ों का नहीं, इस तरह से फॉर्मूला से निकलता है जो मेंटेन करना है। तो अब मैं उम्मीद कर रहा हूँ कि आपको ये net demand and time liability एकदम अच्छे से समझ में आ गया होगा, कोई भी दिक्कत नहीं होगी, आप अच्छे से समझा पाएंगे इंटरव्यू में। एंड फिक्स्ड डिपॉजिट जो है ओवरड्यू होने पे डिमांड लायबिलिटी बन जाता है, ये भी आपको क्लियर हो गया होगा। साथ में जो लोन्स हैं, जितना पैसा लोन दिया है वो बैंक की एसेट्स है, ये भी आपको क्लियर हो गया होगा।